जो लोग भेज रहे थे ना पैसे।
पाँच छः महीना से बीमार हा और खूब इलाज करवायो।
शादी थी, रो रो कर बुरा हाल है। नमस्कार दोस्तों, मैं रमेश कुमार सिंह। दोस्तों आप देख रहे हो Raj news kdl। दोस्तों आज फिर उसी गांव में पहुंचा हूं। दो दिन पहले जब यहाँ की छह गुड़ियां थी उनका वीडियो जब अपने चैनल पे डाला गया था, उसके बाद में इन गुड़ियों जो chhah betiyan हैं इनकी सहायता करने के लिए जो हुजूम उमड़ा है सोशल मीडिया पे कि इन बेटियों के खाते में एक दिन में कुल कितनी राशि अब तक आ चुकी है। इस मुहिम में हजारों की संख्या में लोग जुड़ चुके हैं और अभी भी जो कार्रवाई है वो वैसे की वैसे ही जारी है। क्या फ्रॉड तो नहीं हो रहा है इन बेटियों के साथ? जो पैसे लोग सोशल मीडिया पे जो अकाउंट नंबर वायरल हो रहे हैं वो इन बेटियों के ही हैं या किसी और के हैं? तमाम सारी बातें जानने के लिए अपन यहाँ जो ग्रामीण हैं, कुछ परिवारजन हैं, इनसे पूछना चाहेंगे। और जो और उसे कोई ऑनलाइन फ्रॉड तो नहीं कर सकता, ऐसी तमाम जो बातें हैं हम इनसे जानना चाहेंगे, इनसे पूछना चाहेंगे। और जो मृतक की पत्नी है संजू देवी, उन्हीं के खाते में जो पैसे आ रहे हैं, और मैं जो भी भामाशाह मेरी विनती से, मेरी रिक्वेस्ट करने से और जो तमाम लोग इस मुहिम में जुड़े हैं उन सभी का मैं तहे दिल से धन्यवाद देता हूं कि ऐसे समय में जब किसी परिवार को एक एक हाथ की ज़रूरत होती है तो हजारों हाथ जब सहायता करने के लिए उमड़ते हैं तो एक कारवां जुड़ जा जुड़ जाता है। ऐसा ही इस परिवार के साथ भी हुआ। उस दुख को कौन दूर कर सकता है, लेकिन कुछ आर्थिक सहयोग अगर इस परिवार की हो जाए तो एक परिवार को आगे की जीवन यापन करने के लिए एक संबल मिल जाएगा। तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें।
संजू देवी खाता खुला था, उसी अकाउंट में जमा हुआ है। और मैं बताना चाहूँगा कि इसी अकाउंट, ये अकाउंट एयू बैंक खंडेला में खुला हुआ है और इस अकाउंट में कोई किसी तरह का जो भी पेमेंट आ रहा है वो एकदम जेन्युइन आ रहा है। सारा पैसा जो भी जमा हो रहा है एकदम सुरक्षित है। हमने इस अकाउंट में जैसे एक दिन में जैसे खुला है, इस अकाउंट में हमने डेबिट कार्ड दिया था, उसको हमने ब्लॉक कर दिया गया है। ब्लॉक इसलिए किया कि आगे कोई इससे डेबिट कार्ड से कोई पैसा ना निकाल पाए। और जो इनको एक चेकबुक दी गई है, पासबुक दी गई है, जो सारा पैसा है वो केवल संजू देवी जी ही निकाल सकते हैं, वो भी केवल बैंक में जाएंगी तब ही विड्रॉल हो पाएगा, अन्यथा कोई भी विड्रॉल नहीं कर पाएगा इसको।
तमाम जिन लोगों ने सहयोग किया है उनकी सबकी यह इच्छा थी कि कहीं ना कहीं इन बेटियों के जो नाम से जो पैसे आ रहे हैं वो इन बेटियों के ही काम आए। तो हमने इनसे बैंक में फ़ोन करके इनसे रिक्वेस्ट की कि सर इनके अकाउंट को आप ब्लॉक कर दीजिए ताकि जो बेटियों की सहायता वो बेटियों के ही काम आए। तो कुछ ग्रामीण आज परिवार को आर्थिक सहायता नगद देने के लिए भी यहाँ पहुँचे हैं, इनको भी पूछना चाहेंगे। नमस्कार।
सहायता कम से से वीडियो वायरल हुआ उसके बाद से ही ये मुहिम चालू हो गई और काफ़ी भारतवर्ष से हर जगह से बम्बई, कलकत्ता, सूरत, कई गाँव से और शहरों से पैसे आ रहे हैं और संजू देवी के अकाउंट में आ रहे हैं। वो जो संजू देवी का अकाउंट है वो, वो अमरचंद की पत्नी का है और जो पैसा उसके अकाउंट में आएगा वो पैसा उन बच्चियों के काम आएगा, अन्य और किसी काम में नहीं आएगा। तो मैं इस छह बच्चियों के पालन पोषण के लिए ज़्यादा से ज़्यादा सहयोग प्रदान करने की कृपा करें, क्योंकि मैं इसीलिए ये है कि इस मुहिम से ऐसा है कि उन बच्चियों का भविष्य भी उज्जवल बन सके और ये संजू देवी है अपने इस छोटे से परिवार के लिए बच्चियों के, क्योंकि और कोई सहारा नहीं है, क्योंकि इनके कोई भाई नहीं है, केवल ये माई एक सहारा है ताकि और अब आज जो ये मुहिम हुई है तो मैं जानता हूँ कि हम जनता गुरारा की ओर से जो भामाशाह वो अन्य सब भाई बंधु जो पैसा भेज रहे हैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और ज़्यादा से ज़्यादा।
आप भी किसी संस्था से जुड़े हो या आप जनप्रतिनिधि हो, अगर आप ऑनलाइन भुगतान नहीं कर सकते तो आप पीड़ित परिवार के घर पहुंचकर भी इन्हें सांत्वना रूप में कुछ आर्थिक सहयोग देके जाएंगे तो शायद परिवार आपको ज़िंदगी भर इसका एहसान तो नहीं चुका पाएगा, लेकिन एक परिवार फिर से अपना जीवन यापन कर पाएगा। तो कैसे आपको लगा कि इस परिवार को आपके संगठन के माध्यम से भी सहायता होनी चाहिए?
ये जो अमरचंद जी सोनी थे, ये इस गांव से बहुत ही लगाव था और हमारा भी लगाव था इनके साथ में। हालत देखी जाए इनकी, छः छः इनके बच्चियां हैं, बच्चा नहीं इनके एक भी, और बूढ़ी माँ घर में, इनकी पत्नी जो थी संजू देवी वो पैरालिसिस से पीड़ित थी। तो सारे सदस्यों का हमारा एक मंडल है गांव में, सांवरे सेठ ग्रुप वहाँ बैठे हुए हैं, तो उन्होंने सभी ने निर्णय किया कि हमारा ग्रुप भी इसमें कुछ योगदान कर सकता है। तो हमने मिलके इक्कीस हज़ार रुपये तो आज इनके लिए मंडल की तरफ से, सांवरे सेठ ग्रुप की तरफ से भेंट करने की सोची। और इसके अलावा भी हमने हर सदस्य से उसकी परिस्थिति के हिसाब से, चाहे किसी के पास पाँच रुपये तो वो पाँच देगा, किसी के पास लाख रुपए तो वो लाख रुपए देगा, उस हिसाब से जोड़ के वो अलग है। दो दिन पाँच दिन बाद में हम इसकी इनकी सहायता करेंगे।
ऐसा समय है इस परिवार का कि क्या नाम है आपका?
जी, मेरा नाम रुद्र भारद्वाज है और सबसे पहले तो मैं Raj news को धन्यवाद देना चाहूँगा कि उन्होंने एक अच्छी मुहिम छेड़ी है इन बच्चियों के लिए जिनका आज कोई, इनके पास सोर्स ऑफ अर्निंग नहीं है। अमरचंद बहुत अच्छे इंसान थे, सामाजिक रूप से भी वो सबसे आगे रहा करते थे, हर एक काम में सबसे आगे रहते थे। तो मेरी सबसे यही रिक्वेस्ट है, यही निवेदन है कि आप, आप लोग जितना इनको सहयोग कर सकते हैं इन बच्चियों के उज्जवल भविष्य के लिए उतना करें। देखिए, और राज टीवी को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा कि वो आप इस मुहिम से हम जुड़े हैं और मैं अपनी तरफ से एक इक्यावन सौ रुपये का तुच्छ योगदान अभी यहाँ, अ, कमेटी को दे रहा हूँ।
हमारा इरादा नहीं था वीडियो बनाने का, लेकिन मजबूरी है कि एक दूसरे को देख के लोग मोटिवेट होते हैं। ना तो इन्हें कोई प्रचार की ज़रूरत है, ना इस संस्था को कोई प्रचार की ज़रूरत है, लेकिन जो तमाम आसपास के क्षेत्र में जो संस्थाएं चल रही हैं, कुछ भामाशाह भी हैं, जो कुछ जनप्रतिनिधि भी हैं, कुछ जो होंगे जो किसी परिवार की सहायता कर सकें, तो मैं उन्हें भी आग्रह करना चाहूँगा कि वो भी अपनी टीम के साथ इस पीड़ित परिवार के पास पहुँचे और इन्हें आर्थिक सहयोग देके जाए। हम पंचायत गुरारा के सरपंच साहब भी जुड़े हैं। सरपंच साहब, परिवार की आर्थिक स्थिति बहुत कमज़ोर है, तो आप प्रशासनिक जो मुख्यमंत्री सहायता कोष से भी कोई हेल्प के लिए कुछ प्रयास करेंगे?
मुख्यमंत्री सहायता कोष के लिए भी हम लिखेंगे और आपने ये मुहिम चलाई, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं और भी अपील करना चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जुड़ करके और इस परिवार को सहायता उपलब्ध कराएं ताकि अपना जीवन निर्वाह ये बच्चियाँ और इनकी वो अमरचंद के घर से वो अपना जीवन निर्वाह कर सके।
सरपंच साहब, कई बार फ़ोन पे में दिक्कत रहती है कि फेल्ड हो जाता है, तो उसके लिए भी कोई ऐसी सुविधा है कि जो पीड़ित परिवार को सहायता हो सके?
हाँ जी, ये क्या है कि कई बार फ़ोन पे में टेक्निकल इशू आने के कारण कई बार पेमेंट फेल्ड बता देता है। इसकी सहायता के लिए हमने एक संजू देवी के नाम से क्यूआर कोड जारी किया है, एयू बैंक का है। आप जब भी उसको स्कैन करेंगे तो संजू देवी उसमें नाम लिखा हुआ आएगा और आप उस पर पेमेंट करोगे तो डायरेक्ट संजू देवी जी के अकाउंट में डायरेक्ट पेमेंट जमा हो जाएगा। इसलिए आप निष्फिक्र रहें कि कभी आप ये सोचें कि ये क्यूआर किसका है कि नहीं है। काफ़ी लोग ऐसे डरते हैं कि यार ये क्या पता क्यूआर किसका है, कहाँ पेमेंट चले जाएगा। निष्फिक्र रहिए, संजू देवी के नाम से जो क्यूआर स्कैन करेंगे उसमें संजू देवी का नाम लिखा हुआ आएगा, ठीक है। तो आप उस।
आज फिर वही आया हूँ, वही chhah betiyan हैं, चाची जी है, मेरी दादी माँ है। दो दिन पहले जब इनका वीडियो अपने चैनल पे डाला गया था, उसके बाद में अब तक इस परिवार की जो भामाशाहों तमाम लोगों द्वारा दो लाख बयालीस हज़ार रुपये की जो हेल्प की गई है, वो गुड़िया की मम्मी संजू देवी के नाम से अकाउंट है, उसी में आ रही है। काफ़ी लोग सोशल मीडिया पे कहीं फ्रॉड ना हो जाए बेटियों के साथ, आजकल फ्रॉड बहुत ज़्यादा होता है। तो मैं इस गुड़िया से पूछना चाहूँगा कि जो अब तक जो पैसे आए हैं वो किसके खाते में आए हैं और कितने रुपए अब तक आ चुके हैं। गुड़िया कितना रुपया थारा खाता में आ चुके हैं?
दो लाख बयालीस हज़ार के लगभग आ चुके हैं।
तो गुड़िया जी, हाँ, थारा जो फ़ोन पे नंबर ही बे बताओ।
इक्यासी जीरो अठहत्तर जीरो अट्ठावन अठहत्तर।
मैं बताऊँ फ़ोन पे नंबर इक्यासी जीरो सात अस्सी अट्ठावन अठहत्तर। खाताधारक का नाम है संजू देवी, जो अमरचंद जी की धर्मपत्नी है, उन्हीं के नाम से खाता है। किसी और खाते पे आप फ़ोन पे ना करें, वो आपकी जिम्मेदारी है। और अब तक जो इस परिवार के पास दो लाख बयालीस हज़ार रुपये आ चुके हैं, वो सुरक्षित हैं। बैंक वालों से भी अपन ने बात की है। यही वो छह मेरी बहनें हैं, वो चाची जी हैं, वो बूढ़ी दादी जी हैं। बात करेंगे, इनका दुख तो मैं बयां नहीं कर सकता, लेकिन काफ़ी सोशल मीडिया पे कहीं ऐसा ना हो कि कोई फ्रॉड हो रहा है, कौन पैसे मांग रहा है, क्या chhah betiyan हैं। उसी के लिए आज यह फिर वीडियो बनाया गया है कि आप जिन नंबरों पे सहायता भेज रहे हो वो बिल्कुल इस परिवार के पास ही वो सहायता जा रही है, किसी और परिवार के पास नहीं जा रही है। लेकिन आप विशेष से मेरा सबसे हाथ जोड़ के निवेदन है कि जो संजू देवी के अकाउंट नंबर है उन्हीं पे आप फ़ोन पे या जो भी अकाउंट से भेजते हैं, मैं बताऊं बाईस इकसठ इक्कीस चौरानवे तैंतालीस सत्तानवे बत्तीस इक्यानवे। खाताधारक का नाम है संजू देवी, वाइफ ऑफ अमरचंद सोनी। आग बयालीस हज़ार रुपये में इस परिवार का कुछ नहीं होने वाला है, क्योंकि चाची जी लकवा रोग से पहले से ही ग्रसित हैं, कमाने की स्थिति तो कहीं बन ही नहीं पा रही है। और आकस्मिक जो परिवार, इनके पापा जी का जो निधन हो गया था, सरकार से सहायता की तो कोई गुंजाइश बनती नहीं है, लेकिन सरपंच साहब से भी हमने रिक्वेस्ट किया है कि जो मुख्यमंत्री सहायता कोष से कुछ हेल्प इस परिवार को मिल जाती तो बहुत अच्छा होता। लेकिन अपना भी मानवता के नाते कुछ धर्म बनता है कि जितना भी हो सके आप थोड़ा थोड़ा सहयोग। मैं बहुत बार आपको सोशल मीडिया पर थे बाने का ही धन्यवाद देना चाहूँगा।
जो लोग पैसे भेज रहे हैं ना, उनको हम सब धन्यवाद कहना चाहते हैं।